कि नमस्कार दोस्तों रिये स्वेसे निकेट भी में आप सभी लोगों का स्वागत है और भारती अर्थिवेवस्था के अंतरगत हम लोग किर्सी टापिक पर चर्चा कर रहे हैं और इसके पूर्व में किर्सी से संबंदित दो लेक्चर अप्रोड किये जा चुके हैं जिसमे किर्सी की समस्या है और विसेस्ताओं को पहले लेक्चर में और दूसरे लेक्चर में जो है किर्सी सुधार को देखा था जिसके अंतर का संस्थागत और तक्नीकी सुधार देखा था जिसमें जमिनदारी और जागिरदारी परथा का समाप्ती सीलिंग बेवस्था और इसी इसका भार्तिय व्यवस्था के साथ लोगों के जीवनियापन लोगों के आय विदेश्ची में निर्यात और आई त्याद की छेत्र में इसका रोल होता है इसलिए हम इस टापिक को जो है बहुत ही कंप्रियोसिबली चर्चा करेंगे बहुत ही ब्यापा का स्तर पर बिश्च् सब्दाया है समानते हम लोग व्यापार और विक्री देखते हैं खरीद फरोग्दे देखते हैं लेकिन विपढ़न किर्सी से संब्दित उत्पादों को जब किसी किसान के द्वारा किसी कार किया जाता तो जो उत्पाद होते हैं वह आपने आउसकता कि चीज़ों को अपन कर्मिंग कहला ता है इसलिए यहां पर इसके लिए सब्द जो परियोग मिला गया है कि शी भी बट रट यानि कि कि से समभंदित जो पादन उसके विक्री को विपढ़न कहा जाता है तो इस तरीके से यह से संब्दित जीजी आती है एक सामान ने परीच्छे हमेशा से एक क की संस्थागत बेवस्था क्या क्या रही है इसकी जो समस्याएं क्या है उपाई क्या है और निश्कर्स क्या है अब जैसे आप किसी भी टापिक को इस पॉइंट आप भी उसे अगर पढ़ते हैं विप्रण किसी विप्रण की समस्याएं किसी विप्रण के टापिक को अगर लेते हैं और इस फार्मेंट में तयारी बनाने का प्रयास करते हैं तो नाकेबल उस टापिक की एक समझ विक्सित होती है, बलकि अगर आप मुखी परिच्छा में लिखना चाहते हैं उत्तर को, तो वहाँ पर लिखने में कोई समस्या नहीं होगी, और ध्यान होगा कि जब कोई निबंध पूछा जाता है, तो हमारे लिखने का दृष्टी कहीं नहीं आईसे ही होता है, इन सभी पॉइंट्स पर हम अपने मौलिक विचार को बैक्त करते हैं, यह तब मौलिक विचार आपका जो है, वो अनुभो से प्रभावित होता है, क्या उससे संतर्व में प्यावस्थाएं रही हैं, क्या समस्या रही हैं, जब आप उसका observation करते हैं तो एक निसकर्ज निकलता है और उस निसकर्ज के आधार पर अपनी विचार को जब आप सुगठी धंक से जो है इन बिंदूओं या इन पॉइंट्स के मार्देम से बेक्ट करते हैं तो वही चीज जो है उन निबंद हो जाती है और निबंद लिखने की समस्या भी लिखने का हां यह बात और हैं को सबसें के बारे में आपको बेसिक जानकारी होना जरूरी है उस टौपिक के बारे जो है या देन में एक ऐसे जो है अप्रोच को डेवलप करेंगे तो देरे देरे आपको निबंद की समस्या भी दूर हो जाएंगे और मेंस जो कि मेंस का मतलब ही मुख्य है जो कि आपके चैन का सबसे महत्पूराधार है वहां बेबे आपको सारी चीजें आपको रिटेन में ही लिखना है तो अगर यह अप्रोच आपके अंदर डेवलप हो जाएगा तो मेंस भी लिखने में आपको पठीना ही नहीं होगी परी तक पहुंचना को बढ़ी बात नहीं हो लोग कर भी लेते हैं 12-14,000 लोग वहां क्वालिफाई करते हैं फिर उसके बाद उन लोगों की पीछ में कमप्रीशन होता मेंस लेस तर पर जिसकी तयारी आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है और आपकी तयारी मैं जहां तक समझता हूं कि सभी बिंदूओं को लेकर के एक साथ चलनी चाहिए प्रीक मेंस के पैटरन पर तयारी होना चाहिए आज की मेंस में भी तो इसी ब्लग गडिए सबसे महत्त पूरन हो पाता है तो अनुद्पातों का जब सही मूले प्राप्त नहीं होगा तो वह अपनी आँ सकता कि चीजें पूरी नहीं कर पाएंगे चाहें वह वृग्तिक और पारिवारी कस्ती चीज नहीं हो यह जो है खेती या किसानी से संबंदित हों महात्पूर्ण आगते हों आगतों के अंदर हम लोग ने बता है कि सिंचाई बीज की इतना सक उर्वरक ये सारी चीज़ें उसके आगतों के अंतरगत आते हैं तो जब अच्छे किस्म के नहीं प्रयोग करेंगे तो उत्पादन की बेवस्था का सुनिश्चित होना आउस्सेख है जिसके माध्यम सिक्तिसान संतोष जनग्धंग से अपने उपच का जो मूले प्राप्त कर पाए लेकिन भारत में विबिन प्रकार के जो फस्ट्रों के विप्रण में जो समस्य हैं देखी जाती रही है तो इन्हीं बातो सहकार की जो है नियमित बाजार नियमित बाजार नियमित बाजार सहकारी विपड़न समीथी NCDC राष्टिय सहकारी विकास संग राष्टिय सहकारी विकास संग नेफ्रेड नेशनल अगरिकल्चर कॉपरेटिव मार्करिंग फेडरिशन आफ इंडिया यानि कि राष्टिय क्रसी सहकारी विकास संग और इसी तरीगे से जो ट्राइफेड भी आया है यह जो है जनजाती छेत्रों में जो है सहकारी विकास संग किया स्थापना की गए तो यह है यह है यह है यह है इसके साथ साथ जो एफ सी आई और अगला है फूड एंड सिविल सप्लाइज डिपार्टमेंट खाद्यों रसल विभाग एफ से इतनी जो बेवस्थाएं हैं वह आपके क्रिसिक विपडल के संदर्व में एक संस्था करते धांचे को प्रस्तूत करते हैं यह विभिन अस्तुनों की सरकारों के दोरा बना वह से स्लासित होती हैं समझ समय पर क्रिसी नीतियां या खरीद नीतियां जारी की जाती हैं जिनके आलोप और प्रिष्ट भूम में इन संगठन और संस्थाओं के द्वारा किर्सी उत्पादों का विपडल कारिक किया जाता रहा है तो नियमित बाजार के संदर्व में यह है कि भारत में जो है संस्था या संगठनिक अस्तर पर जो है किर्सी उत्पादों के विपडलन के लिए जो नीमित बाजार बनाएं यह संथानिया या structure जो है सकारों के वो सही तरीकिए से इनकी उत्पात का मूल मिल सके तो नीमित-बाजार, अलग एक छेत्रों में नीमित-बाजार लगते हैं तो के ल Bizा जब ये इन संद्र पर यहां सकझा है अस्तार या करतार, सरकारों के द्वड़ बनाएकिक je मिन्यमों से और जाती है, व मोद x Cooper? यहां पर कॉपरेशन है और कमिटी है जब दस या दस से अधिक किसान मिल करके अपने फशलों के विक्री करने के लिए जो है, कोई समुह या समीती बनाते हैं और एक साथ जो अपने फसनों के विक्रिक करने इस अपनी सहमती देते हैं तो वो सहकारी समीती हो जाती है 舒94 से पूर्व में जो है सहकारी समीतियां यानि meditation समीतियां और साक समीतियां किसानों के उत्पादन को बिकरिक से ثंबंदित होती थे वह भी प्रण समिदियां तो 1904 से पहले यह रिए होथी लेकिन पाद में बहुद्देसी सहकारी समिदियां बनाई चाहने लगी इन इनमें जो है किसान के द्वारा या अन्य लोगों के द्वारा जो भी फसले उत्पादी फसले जो आती थी उनकी जो है ग्रेडिंग होती थी रखी जाती थी और उचित मूले आने पर वो विक्री कर दी जाती थी और किसानों को उनका मूले प्राप्त हो जाता था और एक सबसे जादा अगर हम उत्र परदेशती बैवस्ताइएամ पंजाब में बहुती विपड़न हो रही है बिक्री हो रही है विपड़न हो रही है वहां में किशानों का और अगर यूपी में देखें तो यहां पर खादरेश्वत भी भाग और इसके साथ में जो है आपके तो यहां पर यहां पर बिकास संध्य की गई चॉँशी जो आपके कनीं देखेंमी फश्पाइश्व कि रौ में breaths यहां सब्सक्राइब करने गई बाश्रों के उत्पादन उसके भंडारन रख रखाओ विक्री त्यात से संबंदित जो है एक राष्टी अस्तर की जो संस्था है एंसी डिसी और नेफेड है यह उन्नेश्टो इसलिए चीजों को क्लियर करना बहुत जरूदी है कि जिससे की प्राणामबिक और मेंस दोनों के ही लेबल की जरूरतें आपकी जो है पूरी हो सके तुनिश्टो अथावनिस्टी में जो है आपके नेफेड की जो है स्थापना की लिए नेशनल एग्रिकल्चर फेडरेशन आफ इंडिया राश्टी किरसी सहकारी बिप्रण परिशनल की इस्थापना की गई यह एक सी सस्थर की जो है सहकारी इता की छेत्र की जो है संगठन है यह मुखी रूप से अगर देखा जाए तो विभिन प्रकार के जो फसलों को जो एकत्तरन करना और उसका ज चालिद करती है इसके साथ जो है जिन छेत्रों में जो आधिक होता जिन छेत्रों में कमी होता तो आधिक किसे कमी वाले छेत्रों में भी जो ही यह फसलों को जो है भेजती है तो इस तरीके से एक संतुनल बनाया रखना इसका मूल रूप से काम है उसका टार्गेट इस तर गया था ऑलने फ्रेट के osion पर हैं लेकिन नंजाद ये सूं के लिए अ रिशतियों के लिए और इसकी अस्थापन अगर देखा जाए तुब लुए शड़तलग में इसका मकि उथल mistakes जन जाती यह नीजी य lowers या मध्यस्तों की भूमिगा को समाप्त करना इनके उत्पादों का उचित मुल्य दिलाना है यह संग्ठन और संग जो है वह बन उत्पाद या ब्रिच्छों से संब्धित प्राफ्त होने वाले जो हैं जो भी फल लपड़ी जड़ी बूटियां जो भी चीजें उनकी उत्पाद का इकत्र उनका प्रशंशक्रण उनके विप्रन इत्यात से संबंधित होती है ध्यान रहे कि ट्राइफट जो बेसिकली एस याई के साथ में जो है गेहूं और चावल टिफादान में रे सोग्त करता है इसे जो है मूल्ययों के उतार हो में के सबस्राइब तो यह जिसे काम करता है मूल रूप से जैति हैसे छित्तों के लिए संथापना बगहर है के लिए जो है उंके उपज का सही मूल ऐक्सीर का स्थाप्नाू occurs life फूट कार्पोरेशन आफ इंडिया भारतिय खाद देने का बेसिकली इसके अस्थापना जो है ओलिटी कंट्रोल एंड जो है बफर इस्टार्ट जोन के लिए किया गया था यानि कि बफर इस्टार्ट जो बफर इस्टार्ट के एक ऐसी व्यवस्था है जिसके अंतरगर देश के समख्ष उत्पन होने वाले खाद्यान के छेत्र में किसी बिसेश या आबाद इस्टिती सी निपटने के लिए जो है उस बफर इस्टार्ट से खाद्यान की आपूर्ति की जादिति लेकिन आने वाले समय में जो है इसकी भूमिका का थोड़ा सा विश्थार हुआ और यह जो है परचेज प्रोकेवर्मेंट यों जो है भंडान वेर हाउशिंग की छेत्र में भी काम करना प्रागर कर दिया यह दब इस फिल्ड में यह जो है विभिनर राज्यों की जो वहा राज यस्तर की एजनसी के साथ मिल करके काम करता है तो अगर देखा जाए आज की डेट में तो क्वालिटी को लोग ले करके सबसे इंपॉर्टेंट रोल अदा कर रहा है और क्वालिटी कोमेंटेंट करने में जो है यह इसके पास अपना एक संगठिनिक धाचा है क्वालि यहां से इसू किया जाता है तो यह चीज़ें होगाती है एफ सी आई के लिए एफ सीडी पूरेंट सिबिल सप्लाइज डिपार्टमेंट खाद्यों रस्त विभार की अस्थापना स्वतनतरता के समय बिबिन छेत्रों में लोगों की मुल्भूत आसक्ताओं को पूरा करने में निगने जाता थाकि विबिन छेत्रों में जो है अनावस्यक अस्था पर स्टाक बनाए रखने को रोका जा सके ताकि किसी छेत्र में जाला रहा तो आपूर्ती कम हो जाएगी तो इस तरीके से इस प्रकार के जो है आप उर्ति को सुसर्श्चित करने के लिए फ्क्री के लिए लोगों की मुनियादी और मुल्भूत जरूरतों को फूरा करने के उद्देश से आपके जो खाद्यूम्रस्त विभाग की जो अस्थापन की यह आज खाद्यूम्रस्त विभाग जो एफसी आई के साथ मिल करके काम कर रहा है खारीद में इसकी भी महतवर्ण भूम क जो आपने देखा यह किसी की बिपढ़न से जो संबंधित रही है जो कि हमारे जो आज के जाएं लेक्चर का दूसरा पॉइंट था अब हम लोगों ने यह देख लिया कि यहाँ पर क्या धाचा जो है डिकशित किया गया है भी बडन से स duy अगली जो साब कि आपक है उसके समस्या और यह जो समय कर रहे यह सारी ठाक सी कहां रहे है लेक्ट पो दिम्डिकरी कहीний जो कुछ समस्या है है तो हम इन समस्याहां को देखने का जो इस परियास करेंगो सबसे पहली बाद तो यह है कि असिच्छा किसानों में जो है असिच्छा या जावनुकता की कमी यह सबसे इंपॉर्टन चीज है गरीबी गोदाम कावहाव मार्ग की बदहाली याता याद के साधनों की कमी याता याद के साधनों की जो है कमी सूचना तंत्र काट कमजूर होना उचना तंत्र का कमजूर होना इसी तरीके से जो है खरीद केंद्रों की कमी खरीद केंद्रों की कमी ये कुछ पॉइंट है जो बेवहारिक अस्तर पर विपन की समस्या को जो है व्यक्त करते हैं असिच्छा आज कीड़ में किसान ग्रामीड छेत्रों में रहते थे और ग्रामीड छेत्रों की जो लिपेसी है साथच्छा तादर रहे वह कहीं नजहीं कम बनी में और उसमें सबसें ज़्यादा जो परसेंटेज है वह किसानों का इनमें किसा जब आसिच्छा है तो इनकी जानकारी या जागनुकतर नहीं हो पाती है विभिन आस्तरों पर जो विभिन आस्तरों पर लैव की जो रिसर्च होते हैं वो यहां तक नहीं पहुंच पाते हैं टाइमली जो काम करने की ब्यवस्था नहीं पहुंच पाती है या जो मुल्य की ब्यवस्थाएं है अलग अलग मंडियों की ब्यवस्थाएं है टाइम टाइम जो अदेशन है आद्यतन किये जा रहे हैं उस मुल्य से परचित नहीं हो तो कहीं न कहीं आ सिछा भी जो है इनके म पास जो है गारंटी की रिशा आहिए और जब इस तरीके का समस्या पूरा करने के लिए बिचाव़ीओं के अस्तर पर लुण लेते हैं और उन्हें अपने फसलों को जो आवने पूने दाम पर उनके द्वारा बनाएगे सर्तों के दिन बेशना पाता है तो इसलिए गरीबी भी कहीं जो है इसमें समस्या का जो सिब इसे बंगता जा रहा है गो लिस्तायत कम होता और कुछ समय के बाद फस्लों का मूल अच्छा मिल सकता है लेकिन इनके पास जब गोदाम नहीं होता है इनके रख रखाव की समस्या कैसे हो सकती है यदि खाद्यान खुले में रखा जाए तो उसके नुकसान हो सकते हैं तो ऐसी इस्तिती में इन्हें जो ह हैं मंडिया हैं वहाँ पर जाने के लिए जो रास्तों की आउसकता होती है कनेक्टिविटी की कमी यद्दभी सरकार बर्तमाल समय में लगातार प्रियास कर रहे लेकिन फिर भी काफी छेत्र हैं जो बारिस की समय में कट जाते हैं या जहां पर गड्डिये हैं मार्ग अच् च्छेत्रों में अगर सर्वे किया जाए तो यह बात भी सामने आती है कि उतना दूर कौन लेकर के जाएगा अपने खाद्यान की विक्री के लिए तो यह इसी बात को निवर करता कि रास्ते अच्छी हो तो निश्ची तोर पर कनेक्टिविटी हो सकती है लेकिन रास्ते न जब गरीब है तो उसे से जुड़ा हुआ उनके पास ट्रेक्सर ट्रेक्टर है लेवलर है यह सारी चीजें नहीं होती है तो उनको आप साधनों के लिए दूसरे के ऊपर निर्वर होना पड़ता है अच्छा यह कहीं न कहीं इन खरीद केंद्रों से जुड़ा हुआ बीचार्जें होंगे यह सारी समस्यां किसानों के सामने हर बार विपड़न बरस में आता है तो यह भी कहीं न कहीं समस्या सूचना तंत्र का अबाव आतुनिक समय में अत्यातुनिक जो है साइंस टेक डिवाइसे इंटरनेट की दुनिया से जो है बहुत ज़्यादा जुड़े हुए नहीं है ऐसी थिति में इनके फसलों के मूल के बारे में जो एक सर्वोमिक ब्यवस्थाएं होती सरकार तंत्र के द्वारा सुबकृतिक ज इसी समस्या अब भी जो दिखाई पड़ती हैं तो यह भी सुचना तंत्र की कहीं कमी है खरीट के अंदर जो कि एक बेवार एक समस्या है यह सबसे महात्मूँ चीज है क्योंकि खरीट के बरसों में जो खादिर सद्वीभाग एफस्याई कॉपरेटिव इन सभी परदेश, पंजाब, भरियाणा, चाथिसगर या इस तरीके से जो जहां पर किर्शी की प्रधानता है किर्शी फसलों की प्रधानता वहां पर एक समस्या उत्पन होती है कि फसले और किसानों के दौर पादित जो जिन्स हैं उनकी मात्रा इतना जाला होती है खरीट के पर ना तो उतनी सुपधाएं होती है और नहीं उतना समय होता है कि वह फसलों की विक्री के लिए ही पूरा-पूरा अपना समय उसमें खर्श कर सके तो खरीट के अंदरों की कमी इसमें भी जो कहीं ने कहीं समस्या बनाता है तो यह कुछ थी जो है बेवस्थाइं ये परन के मारव में जो बाधा उत्पन करते हैं जिसे किसानों को उनके उपज का सही मूले प्राप्त नहीं हो पाता है तो इन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखना आउस्थ है उपाय के अंतरगत जो है सरकार के द्वारा एक नियंत्रित जो है एकी कृत एक रूता पर आध कि किसान अपने फशनों को कितनी अहरी आशायिस सकता है कि सानों के जो पांदन जगां के है यानि कि खेट है जो है कोहां से बहुत दूरी पर नहीं होने चाहिए यासे किसी भी नहय पंच्यायत अस्तर आपना फिर आज की डेट प्रिष hormone के मिकल्ष मारत के नाजोगे नाज द्माय नें हr संगठित नियंत्रित और एक एक कृत जो है खरीद केंदर का धाचा इसमें जो बिक्सित होना चाहिए ये सारी जो चीजें खरीद और विपढ़न की वेवस्था को कहीं न कहीं आसान बनाएंगे और इससे किसानों को उपच का सही मुले मिल पाएगा तो इन सबी बातों को ध्यान में रखा जाएं तो ये एक बात तो इसमें निसकर्स की रूप में निकल करके आता है कि जहां पर किरसी जो है बिभिन छेत्रकों के अंतरगत इंडियन इकानमी के अगर बात करें उसके विविन चھेत्रों में एक महातफूर जो है छेत्र है वहीं पर यह जो किसानों की आयरोजगार निर्या जीडिंपी में जो है इसकी महातफूर ढूमिका है ऐसे इस्तिदी में जो सरकार लगाता रिज़िसा में प्रियास कर रही लेकिन अभी भी कुछ शेत्रों में इसमें कमी बची हुई है लेकिन जिस तरीके से जो सकार आगी बढ़ रही है उमीद किया रहा सकता है कि आने वाले समय में संगठी तो रेकी कृत धांचे का विकास होना जो है संभव हो पाएगा जिसे किसान अपने उत्पात और अपने ट्रूप चैनल को विप्रन बेवस्था के अंतरगर सरली कित्र धंक से विक्री कर पाएगे और इससे उनकी उपच्का सही मुलिबच पाना संभव हो सकेगा तो आज के इस लेक्चर में किसी विप्रन से सम्मवन दित बस इतनी ही ब्यववस्था और धांचा अब अगले ल किच्चर को लेकर की आएंगे तब तक के लिए नमस्कार